करनाल में कोरोना का कहर फिर से देखने को मिल रहा है जिसके चलते स्वास्थेवं पुलिस विभाग द्वारा कड़े कदम उठाये जा रहे हैं सिविल सरजन योगेश कुमार ने बताया कि गत दिवस सैनिक स्कूल कुंचपुरा के तीन बच्चे कोरोना पॉजिटिव आये थे उसके बाद स्वास्थ विभाग की टीम ने सैनिक स्कूल कुंचपुरा के होस्टल में रह रहे सभी बच्चों के टेस्ट के जिन में से आज 54 बच्चे कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं उनमें कोरोना के हलके लक्षन हैं उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि लोग अब लापर वाही बरतने लगे हैं मास्क का प्रियोग भी कम लोग कर रहे हैं और जो लोग कर रहे हैं वह भी नाक से नीचे मास्क रखते हैं उन्होंने आवान किया कि प्रोपर मूँ और नाक पर मास्क लगा कर रखें। उन्होंने कहा कि छोटे बच्चों के स्कूल खुल चुके हैं इसलिए माता पिता को भी जागरुख होना पड़ेगा। जिन बच्चों में खांसी और जुकाम के लक्षन दिखाई देते हैं तो के टेस्ट अवश्य करमाएं और अगर वह कोरोना पॉजिटिव पाए जाते हैं तो घर पर ही होम आइसोलेशन करें उन्होंने कहा कि कोरोना बढ़ता जा रहा है इसलिए हम सभी का करतव बनता है कि जादा से जादा सावधानी बढ़तें ताकि इसको फैलने से रोका जा सक सब्सक्राइब करते हैं तो लेकिन बच्चे में कोई किसी तरा के कोई जादा सिंटम्स नहीं है हमारी जो रैपे रिस्पांस टीम है वो सारी पहुच गही है स्पेशलिस्ट की टीम से वहां पहुंची हुए है और बच्चों को सेगरेट करके उस एरिया को सेड़ाइज किया रहा है तो हम जनता से क्या सब्सक्राइब करते हैं कि अभी इस कोविड का खत्रा टला नहीं है केस जुरूर कम होए ते लेकिन यह एक ऐसी महामारी है कहीं से भी अचानक यह हाट स्पॉट बन सकती है जैसा कि अभी इस केस में हुआ है तो उसी तरह से आप आप देखते होंगे पब्लिक स्पेस पे लोग बिल्कुल मास्का योग नहीं करते हैं सोशल डिस्टेंसिंग नहीं करते हैं जिनोंने मास्क पहन रखा होता है वो भी उसक जिसका कोई उचित्य नहीं बनता है तो मैं रप्रेस्ट करूंगा कि प्रॉपर तरीके से नाक और मू ढखके मास्क पहने सोशल डिस्टेंसिंग मिंटेन करके रखें हैंड वाशिंग प्रॉपर करते नहीं हम सभी मिल के ही इस बिमारी से अगासा हम अगर हम मिल जो के यह स अगर पाये और अपनी वेक्सिनेशन जिस जिस एज घुरूप में आप सिक्स्टी प्लस की हमने वेक्सिनेशन शुरू कर रखिया तो जादा से जादा और आपनी वेक्सिनेशन करवाएं कि सबसे ज़्याधा ख्तरा जो है 60 एज अबाव के जो एज गूप है उसी को होता ह बच्चों के पेरेंट से सर क्या कुछ गयना जाएंगा, छोटे बच्चों के स्कूल बूल जो गए हैं, बच्चों में अगर कोई बी किसी तरह का छोटा मोटा सिंटम भी है, चाहिए खांसी है, जुबाम है, अल्का मुल का फेवर है, तो उनको एक तो स्कूल ना भेजें, इमिजेटली उनकी टेस्ट कराएं और घर में भी किसी को इस तरह के सिंटम हैं उनका भी तुरन टेस्ट कराएं केवल एक तरीका यही है टेस्ट कराने के बाद अगर कोई पॉस्टिव आता है तो उसको हम घर में सेग्रिगेट कर देते हैं जिससे कि यह जो स्प्रेड होने से हम इस बिभारी को रोग सकते हैं जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे कि फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जेस फ्री और मेंटिनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुप करें